और उसका नतीजा ये होता है कि चुनाव में वोटों का जो परसेंटेज होता है वो विपक्ष के जो है समर्थन में चला जाता है। तो ये तमाम ऐसे जो है संकेत है जो है इस समय मिल रहे हैं। तो राहुल गांधी कतई नहीं चाहेंगे कि ये मुद्दा इतनी जल्द सुलझे।
कांग्रेस से पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता जिस तरह से रद्द हुई है, उस सदस्यता के रद्द हो जाने के बाद अब तमाम अटकलें तेज हो रही हैं। अब यहाँ पर देखा जाए तो राहुल गांधी के साथ साथ प्रियंका गांधी वाड्रा को लेकर भी तमाम अटकलें तेज हो चुकी हैं कि आखिरकार साल 2024 में चुनाव कौन लड़ेगा विपक्ष की तरफ से, क्योंकि एनडीए की तरफ से ये साफ किया जा चुका है कि एक बार फिर से पीएम पद की दावेदारी के लिए नरेंद्र मोदी जी को ही आगे किया जाएगा। लेकिन सस्पेंस अभी बरकरार है यहाँ पर यूपीए की तरफ से। तो आज तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। एक बार फिर से रुख करेंगे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी की तरफ। जी हाँ, ओम बिरला जी का जो अध्यक्ष पद है वह इस वक्त खतरे में पड़ा हुआ है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी उनके खिलाफ अब अविश्वास प्रस्ताव ला सकती है, ये अहम दावे किए जा रहे हैं। लेकिन इससे हटकर हम बात करेंगे आज यहाँ पर कि राष्ट्रपति draupadi murmu जी से समय मांगा गया, लेकिन दूसरी ही तरफ यहाँ पर ओम बिरला जी क्या वाकई में यहाँ पर राहुल गांधी को सदस्यता वापस लौटाएंगे, किस शर्त पर, ये भी आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं pranshi rathore और आप देख रही हैं next9news। हमारे साथ मौजूद है हमारे सहयोगी अबरार। अबरार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि अबरार आप भी जानते हैं कि राष्ट्रपति draupadi murmu जी से मिलने का समय मांगा गया, आ, समय मांगा गया। जयराम रमेश ने यह बात साफ तौर पर कही, हालांकि वो समय अभी तक उन्हें नहीं दिया गया है क्योंकि इस पर फिलहाल कोई अपडेट नहीं आया है। दूसरी ही तरफ राहुल गांधी की जब सदस्यता गई थी, तेईस मार्च के दिन सूरत की सेशन कोर्ट ने अहम फैसला सुनाया और चौबीस मार्च के दिन ओम बिरला जी ने लोकसभा सचिवालय से नोटिफिकेशन जारी कर दिया, उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया। अब फिलहाल देखा जाए तेरह अप्रैल के दिन इस मामले पर सुनवाई होगी मोदी सर ने मानहानि केस में। ऐसे में राहुल गांधी की सदस्यता बहाल की जा सकती है कहीं ना कहीं, यदि दो साल तक की जो सजा उन्हें सुजाई, सुनाई गई है उसमें कटौती कर दी जाए। तो आपको क्या लगता है यहाँ पर इन तमाम राजनीतिक रणनीतियों पर आपका क्या कुछ कहना रहेगा?
देखिए, जिस तरीके से और जिन मुद्दों को लेकर के राहुल गांधी पर इस तरीके की कार्रवाई की गई है, तो जाहिर सी बात है कि इसमें केंद्र सरकार या फिर आप कह सकते हैं कि जो भी जो लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला ने जो तमाम बातों को देख करके फैसला लिया है, तो हो सकता है कि इस पर राजनीति जिस तरीके से की जा रही, चाहे वो सत्ता पक्ष के द्वारा या विपक्ष के द्वारा हो, 2024 तक इसको खींचने की ज़रूर कोशिश होगी। और जाहिर सी बात है कि इससे कहीं ना कहीं चुनावी फ़ायदा उठाने की भी जो है कोशिश की जा सकती है। विपक्ष की तरफ से जिस तरीके से इसको सोशल मीडिया पर बड़ा चढ़ा करके पेश किया जा रहा है और राहुल गांधी कहीं ना कहीं इस पूरे मुद्दे पर जो एक अपील करने की एक बात जो कही जा रही थी कि वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, अपील कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने इन तमाम जो है मामले पर किसी तरीके के अगले कदम के बारे में कोई भी बात नहीं कही है। तो जाहिर सी बात है कि वो ये जान रहे हैं कि ये फैसला उनके हित में जो है काफ़ी कारआमद साबित हो सकता है और हो सकता है कि जनता के बीच एक जो है माहौल बने कि सत्ता पक्ष जो है वो यहाँ पर हठधर्मी का इस्तेमाल कर रहा है, सत्ता पक्ष जो है लगातार विपक्ष की आवाज़ को दबाने का काम कर रहा है, क्योंकि इस तरीके का माहौल अगर बनता है तो विपक्ष की जो एक मजबूत पकड़ होती है वो जनता के बीच बनती है और उसका नतीजा ये होता है कि चुनाव में वोटों का जो परसेंटेज होता है वो विपक्ष के जो है समर्थन में चला जाता है। तो ये तमाम ऐसे जो है संकेत है जो है इस समय मिल रहे हैं। तो राहुल गांधी कतई नहीं चाहेंगे कि ये मुद्दा इतनी जल्द सुलझे, क्योंकि उनके ही छवि को कहीं ना कहीं ये फ़ायदा पहुंचा रहा है और हो सकता है कि ये बढ़ा चढ़ा करके अगर वो पेश करते हैं तो जनता के तरफ से जो सांत्वना होती है वो भी मिल सकती है।
देखिए, फिलहाल देखा जाए तो राहुल गांधी की सदस्यता को लेकर यहाँ पर अहम दावे किए जा रहे हैं, लेकिन रुख यहाँ पर किया जाए ओम बिरला की तरफ तो ओम बिरला ने यहाँ पर जो फैसला सुनाया, अब यहाँ पर बारी ये आ चुकी है। दावे ये किए जा रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी जिस तरीके से मोर्चा खोली है, जो बैठक हुई उस बैठक में यहाँ पर ये बातें हुई हैं कि ओम बिरला के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। ये अहम दावे किए गए बीते शुक्रवार के दिन जब बैठक हुई थी। अब यहाँ पर देखा जाए तो और भी तमाम सवाल यहाँ पर ये खड़े होते हैं, क्या वाकई में अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा, क्या पारित किया जाएगा? क्योंकि यहाँ पर कुछ जानकारों का कहना साफ तौर पर रहा है कि विधायकों की संख्या यहाँ पर बहुमत जो होना चाहिए, माफ कीजिएगा, यहाँ पर सांसद जो होने चाहिए वो सौ से ज्यादा होने चाहिए, तब यहाँ पर अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। इससे पहले भी दो बार इतिहास में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, लेकिन वह खारिज होते हुए गिरता हुआ नजर आया। तो अब आपको आने वाले समय में अबरार क्या लगता है कि एक बार फिर से अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा और वह पारित होता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि क्योंकि कांग्रेस के पास तो बहुमत ही दिखाई नहीं दे रहा है इस वक्त।
देखिए, विश्वास प्रस्ताव की जहाँ तक बात है तो एक दबाव की स्थिति को बनाने के लिए जाहिर सी बात है कि विपक्ष के द्वारा इस तरीके के हरबे को इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आंकड़े और संख्या की बात करें तो कांग्रेस पार्टी के साथ नहीं, विपक्ष के भीतर भी आ, कई विपक्ष है। जाहिर सी बात है कि ममता बनर्जी, मायावती, आ, कई ऐसे बड़े चेहरे हैं। और अभी अगर देखा जाए तो शरद पवार जिस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं, चाहे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री वाले मुद्दे पर हो, उन्होंने सीधे तौर पर कहा है कि ये मुद्दा बिल्कुल बेकार है और इस पर अरविंद केजरीवाल को राजनीति करने के बजाय देश के जो मूल मुद्दे हैं उन पर राजनीति करनी चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि अगर विपक्ष के भीतर ही इस तरीके के मतभेद है तो अविश्वास प्रस्ताव लाने का कोई मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि जो समर्थन जुटाना होगा विपक्ष को संसद के भीतर, वो नंबर वो नहीं जुटा पाएंगे और इस लिहाज से फिर जो है अविश्वास प्रस्ताव लाने के बावजूद भी किरकिरी होती नजर आएगी।
देखिए, फिलहाल देखा जाए यहाँ पर अविश्वास प्रस्ताव को लेकर तो ये तमाम अटकलें तेज हैं ही, लेकिन क्या अबरार आपको यहाँ पर ये लगता है कि अगर कोर्ट का फैसला नहीं भी आता है, बार बार यहाँ पर सुनवाई टाली जाए, क्योंकि फिलहाल तो याचिका जो दाखिल की राहुल गांधी ने हाई कोर्ट की तरफ, सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुक ना करके सबसे पहले उन्होंने सूरत की सेशन कोर्ट की तरफ ही रुख किया। तेरह अप्रैल को सुनवाई होगी। दावे यही किए जा रहे हैं कि अगर कहीं ना कहीं यहाँ पर सजा में एक दिन की भी कटौती हो जाएगी तो सदस्यता खुद पर खुद बहाल हो जाएगी।
नियमों के हिसाब से यहाँ पर फैसला लिया गया है उनकी सदस्यता को रद्द करने पर। तो क्या आपको लगता है कि यहाँ पर सजा में कटौती हो ना हो, लेकिन क्या यहाँ पर कांग्रेस का एक दबाव देखने को मिल सकता है? क्या यहाँ पर जो दावे किए जा रहे हैं कि राष्ट्रपति draupadi murmu जी से यहाँ पर संपर्क नहीं किया गया, पहले ही ये फैसला ले लिया गया, क्योंकि पीडीटी आचार्य ने यहाँ पर अभी फिलहाल कई ऐसी जानकारियां साझा की जो दर्शकों के बीच भी हमने साझा की थी। तो अब आपको क्या लगता है, क्या यहाँ पर राहुल गांधी के समर्थन में ओम बिरला का फैसला कभी भविष्य में देखने को मिल सकता है सदस्यता बहाल करने को लेकर?
देखिए, बिल्कुल ओम बिरला जो है जिस तरीके से इस फैसले को सुनाया है उन्होंने, तो ये बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि इस फैसले को पलटेंगे, लेकिन राजनीतिक समीकरण अगर बदलते हैं, खासतौर से अगर चुनाव नज़दीक आएंगे, तो हो सकता है कि उस समय सरकार या ओम बिरला की तरफ से कोई रियायत ज़रूर दी जाए, या फिर कांग्रेस पार्टी खुद ही सुप्रीम कोर्ट का रुख करे, या जो तमाम बातें उनके द्वारा कही जा रही थी कि वो कोर्ट का रुख करेंगे या जो भी करेंगे, तो ये तमाम चीज़ें चुनाव नज़दीक आएंगे तो हो सकता है कि इस तरीके की बातें जो है वो की जा सकती है। लेकिन अभी देखिए कि जिस तरीके से राहुल गांधी अपनी सदस्यता रद्द होने के बाद से लगातार इस जो है मसले को अपने ही पक्ष में बुनाने की कोशिश कर रहे हैं और लगातार वो सोशल मीडिया के माध्यम से या फिर एनसी के अगर ऑफिशियल YouTube चैनल की बात की जाए तो वहाँ पर भी इसका जो है प्रचार प्रसार किया जा रहा है। उन्होंने अपने प्रोफाइल तक पे लिख दिया है डरो मत, इस तरीके की बातें। तो जाहिर सी बात है कि ये जो तमाम बातें लिखी जा रही है, कही जा रही है, ये इसलिए कही जा रही है ताकि सरकार की उस छवि को जो है जनता के बीच पेश किया जाए कि सरकार जो है यहाँ पर तानाशाही कर रही है, सरकार लगातार विपक्ष को जो है दबा रही है और विपक्ष के एक बड़े नेता को, विपक्ष की एक सबसे बड़ी पार्टी उसके पूर्व अध्यक्ष को अगर इस तरीके से संसद से बेदखल किया गया तो जाहिर सी बात है कि जनता कहीं ना कहीं इस पर एक बार सोचने पर मजबूर ज़रूर होती है और इसका फ़ायदा राहुल गांधी के पक्ष में जाता हुआ नजर आ सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया अबरार तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। अब आने वाले वक्त में देखना होगा क्या वाकई में यहाँ पर राहुल गांधी की सदस्यता बहाल की जाएगी, क्योंकि दावे ये किए जा रहे हैं कि अगर उनकी सदस्यता बहाल हो जाती है तो उन्हें रायबरेली से मैदान में उतारा जा सकता है और इस बार अमेठी से प्रियंका गांधी वाड्रा को उतारने की तैयारी की जा रही है। 2024 में लोकसभा चुनाव है, देखना दिलचस्प होगा कि लोकसभा चुनाव में किस तरीके से कांग्रेस पार्टी बीजेपी को चुनौती देगी। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है इस पूरे ही राजनीतिक प्रकरण को लेकर, या आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।